ये मेरा एवरेज बाइंग प्राइस था जब मैंने इस स्टॉक में एंट्री बनाई थी। हेलो ट्रेडर्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Brightcom Group को। अब बीसीजी का शेयर आप में से कई लोगों के पास होगा, तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये जरूर बता दीजिएगा कि किस प्राइस पर आपने इस स्टॉक को बाई करके रखा है। पेनी स्टॉक है, पहले ही बता रहा हूँ, उतना ही इन्वेस्ट कीजिएगा जितना आपका डूब भी जाए तो भी आप घबराने की कोशिश मत कीजिएगा। थोड़ा सा कंपनी के फंडामेंटल्स को जान लेते हैं, फिर चार्ट्स की एनालिसिस करेंगे और मैं गारंटी लेता हूँ कि अगर आप इस स्टॉक में लॉस पे हैं तो मैं आपके पूरे के पूरे पैसे रिकवर करा दूंगा, तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। मार्केट कैप की बात करें, कंपनी बहुत छोटी है, पहले बता दूं सात हजार करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस चौंतीस रुपए के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम स्टॉक के पी की बात करें तो वो हमें सात रुपए सत्तर पैसे पे और बुक वैल्यू छब्बीस रुपए पर देखने को मिल रहा है। आर ओ ई आर ओ सी की बात करें तो twenty nine percent, twenty one percent का देखने को मिल रहा है। प्रमोटर होल्डिंग eighteen point five percent की आपको देखने को मिल रही है। अर्निंग पर शेयर फोर पॉइंट फाइव टू का। अब कंपनी करती क्या है? कंपनी digital marketing से रिलेटेड एक कंपनी है जो कि तीन अलग-अलग तरह से पैसे कमाती है। पैसे कमाती है किस तरह से? digital marketing के, मीडिया के थ्रू, सॉफ्टवेयर सर्विसेज के थ्रू और फ्यूचर टेक्नोलॉजीज के थ्रू। वहीं आप में से कई लोगों को ये नहीं पता होगा कि ये कंपनी कितनी पुरानी है, तो दो हज़ार दस में ये कंपनी बनी है और इस कंपनी का नाम चेंज करके दो हज़ार अठारह में Brightcom Group Ltd रखा गया था। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको हैरान कर देगी, स्टॉक बहुत तेजी से नीचे गिर रहा है, लगातार लोअर सर्किट लगते हुए नीचे आ रहा है, लेकिन अगर हम इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हैं तो यहाँ पर आपके लिए एक सरप्राइजिंग फैक्टर है। अब ये सरप्राइजिंग फैक्टर क्यों है आपको देख करके समझ में आ जाएगा। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो आपको मैंने पहले ही बताया अट्ठारह परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है, जो कि पहले दिसंबर में बाईस परसेंट की हुआ करती थी। तो यहाँ पर प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को थोड़ा सा रिड्यूस किया है। लेकिन एफ आईज की होल्डिंग की बात करें, एफ आईज आपको पता है एफ आईज लगातार सेलिंग पे सेलिंग कर रहे हैं, लेकिन इस स्टॉक के अंदर आपको एफ आईज की होल्डिंग देख करके हैरानी होने वाली है। दिसंबर क्वार्टर में एक परसेंट की होल्डिंग से सीधे सीधे एफ आईज ने इस स्टॉक को बारह परसेंट की होल्डिंग बना दिया। आप खुद सोचो कहां एक परसेंट की होल्डिंग इस तरह के पेनी स्टॉक में थी और एक परसेंट से एफ आईज ने इस स्टॉक में बारह परसेंट की होल्डिंग बना दी। तो इसलिए कुछ ना कुछ इसके अंदर चल रहा है जिस वजह से इस स्टॉक में इतनी तगड़ी एफ आईज की बाइंग आई। एफ आईज की बाइंग आने के बाद भी ये स्टॉक आपको लगातार नीचे आते हुए देखने को मिला। तो इसके पीछे क्या वजह है, अब फटाफट से उसको डिस्कस करते हैं, फिर डिस्कस करेंगे कैसे आपको अपने लॉसेस को इस स्टॉक के अंदर रिकवर करना है। चार्ट्स पर बढ़ते हैं। चार्ट्स पर आपको क्लियरली देखने को मिल रहा होगा कि अगर अपने हाइस से हम लोग कैलकुलेट करें, आपका जो स्टॉक का प्राइस है वो बहत्तर परसेंट करेक्ट हो चुका है। हाइस की बात करें तो ये हाइस आपको दिसंबर में देखने को मिला था और ये आपको जून के, जून के चौबीस जून के आसपास आपको 22% का करेक्शन दिखा रहा है स्टॉक। अब यहाँ पर हमने एक चीज देखा कि एफ आईज ने अपनी होल्डिंग को दिसंबर क्वार्टर में, दिसंबर से लेकर के मार्च तक बढ़ाया है एक परसेंट से बारह परसेंट। जब एफ आईज पैसा डालते हैं तो स्टॉक ऊपर जाना चाहिए। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखो, दिसंबर से लेकर के मार्च में यहाँ पर आप देखो स्टॉक का प्राइस लगातार पहले नीचे गया और फिर आपको एफ आईज की बाइंग की वजह से ये स्टॉक ऊपर जाते हुए देखने को मिला। लेकिन अब आपको ये स्टॉक वापस से नीचे आते हुए देखने को मिल रहा है और काफी तेजी से नीचे आते हुए देखने को मिल रहा है। तो क्या यहाँ पर एफ आई सेलिंग करना स्टार्ट कर चुके हैं इस स्टॉक में? तो जी हाँ, बिल्कुल सही समझा आपने। जो ये आप देख रहे हो ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक है, ये तो आपको पहले ही पता है। मैंने भी इस स्टॉक में बहुत पहले एंट्री बनाई थी और मैं सक्सेसफुली बहुत अच्छी एंट्री मैं कहूँगा कि मैंने जिस पॉइंट पर एंट्री बनाई थी वहाँ से मैंने काफ़ी अच्छे खासे पॉइंट्स गेन करके निकल गया था। मैंने एंट्री बनाई थी कहीं इस पॉइंट पर जहाँ पर अभी स्टॉक घूम रहा है, अभी स्टॉक 34.80 है। मैंने जो एंट्री बनाई थी वो बनाई थी 33.85। ये मेरा एवरेज बाइंग प्राइस था जब मैंने इस स्टॉक में एंट्री बनाई थी। मैंने अपने प्रीवियस वीडियोज में भी आपके साथ शेयर किया हुआ है ये वाला लेवल जहां पर मैंने एंट्री बनाई थी। इस लेवल के बाद मैंने प्रॉफिट कहाँ बुक किया था? मैंने प्रॉफिट बुक किया था 110 रुपीज़ के आसपास में। एक सौ दस रुपये के पास में मैंने इस स्टॉक के अंदर पूरा का पूरा अपना प्रॉफिट बुक किया था। और मैं इसके पीछे का लॉजिक आपको समझाता हूँ और तब आपको समझ में आएगा कि आपको अपने लॉसेस कैसे रिकवर करने हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपको बता देता हूँ कहाँ पर आपको बाइंग स्टार्ट करनी है। जब तक ये स्टॉक पैंतीस रुपये के नीचे है, यहाँ पर आप ध्यान से नोट कर लीजिएगा, पैंतीस रुपये के नीचे, थर्टी फाइव रुपीज़ के नीचे जब तक ये स्टॉक है, आप इस स्टॉक को बाई करने के बारे में और एवरेज करने के बारे में प्लान कर सकते हो। एवरेजिंग जितना नीचे के लेवल पे करोगे उतना अच्छा होगा। आपको अगर बीस रुपए के लेवल पर ये स्टॉक दिख जाता है, आप यहाँ पर भी एवरेज कर सकते हो। इसमें कोई गारंटी नहीं है। पहले बता दूं कि ये स्टॉक ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक है, इसमें कोई गारंटी नहीं है कि ये स्टॉक बीस रुपए से नीचे नहीं जाएगा या दस रुपए से नीचे नहीं जाएगा। इसमें अगर आपका थोड़ा सा पैसा लगा है, सपोज मैंने कितना लगाया था, मैंने फोर्टी थाउजेंड लगाया था एज पर मेरे रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से। चालीस हजार रुपए मेरे यहाँ पर अगर डूब भी जाते तो मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यहाँ पर मेरे पैसे ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स हो गए थे, थ्री टाइम्स। मैंने पहले भी प्रॉफिट बुकिंग की थी और वो कैसे की थी वो भी मैं आपको बताता हूँ। और ये थ्री टाइम्स होने के बाद मैंने इसमें से अपना प्रॉफिट बुक करके निकाल लिया था, तो ऑलमोस्ट मेरा पैसा सेव तो हो ही गया था। देखो आप खुद समझने की कोशिश करो, सपोज आपके पास दस हज़ार रुपये हैं, आपका रिस्क कहता है कि आपको दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने हैं और दस हज़ार रुपये अगर आपके जीरो भी हो जाते हैं तब भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि या तो आप दस हज़ार को जीरो होने दो या तो आप दस हज़ार को डबल होने दो, टू टाइम्स। जैसे ही आपका दस हज़ार डबल हो, आप क्या करो, हाफ क्वांटिटी एग्जिट कर लो। सपोज यहाँ पर आपने कोई स्टॉक सौ क्वांटिटी में खरीदा है, सौ क्वांटिटी में खरीदा है तो क्या करो, आप फिफ्टी क्वांटिटीज बुक कर लो, जिससे आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो ऑलमोस्ट फ्री हो जाए। और इसी तरह का मैंने इस स्टॉक के अंदर भी किया था। जब ये स्टॉक ऑलमोस्ट सेवेंटी एट रुपीज़ के आसपास में था तो मैंने थोड़ा सा क्वांटिटी यहाँ पर बुक किया था, जिससे स्टॉक का प्राइस मेरा ऑलमोस्ट फ्री हो गया था। और फिर उसके बाद जब ये स्टॉक एक सौ दस रुपये के लेवल पे गया था तो मैंने पूरा का पूरा एग्जिट कर लिया था इस स्टॉक में से। अब ये चीज़ क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी जान करके चलो। अब इस तरह से आपको प्रॉफिट बुक करना आना चाहिए और इसी तरह की प्रॉफिट बुकिंग अगर आप यहाँ पर करते हो, यहाँ पर इस लेवल के ऊपर निकलने पे, तब ये चीज़ ध्यान रखना कि आपके जो भी लॉसेस है वो पूरे रिकवर हो जाएंगे। अब सपोज किसी ने एक सौ दस रुपए पर बाई करके रखा है। ऐसा नहीं कि स्टॉक 110 के ऊपर नहीं गया, स्टॉक 110 के ऊपर भी गया, स्टॉक ऑलमोस्ट 130 रुपए तक गया, पर लेकिन आपको अपने प्रॉफिट्स को सेव करना आना चाहिए। 130 पर गया था तब भी ये स्टॉक मेरे पास था, लेकिन जब वहां से फॉल करना स्टार्ट हुआ तब मैंने 110 पे स्टॉप लॉस डाल दिया था और इस 110 पे अपने आप काफ़ी टाइम तक स्टॉक ने टाइम बिताया और फिर वहां से नीचे आकर के ऊपर भी गया, फिर नीचे आया, लेकिन 110 पे मेरा पेट भर गया तो मैंने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। तो इसी तरह से आपको मार्केट में बहुत ज़्यादा ग्रीडी नहीं बनना है। पेनी स्टॉक है, पेनी स्टॉक में आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आपको अपने पैसे को पहले डबल करना है और डबल करने के बाद अपने कैपिटल को सेव करके निकाल लेना है। अब यहाँ पर उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है जो लोग इस स्टॉक के अंदर फंसे हुए हैं, उन्हें क्या करना है, उन्हें ये करना है कि 35 के नीचे जब तक ये स्टॉक है वो इस स्टॉक को एवरेज कर सकते हैं, या जो लोग नई एंट्री बनाना चाहते हैं वो लोग 35 से 20 रुपए के बीच में बाई कर सकते हैं। लेकिन फिर भी जिन्हें रिस्क लेना है, एक चीज़ फिर से आप जान लीजिए, जिन्हें रिस्क लेना है वो उतना ही पैसा इसमें इन्वेस्ट करें जो कैपिटल पूरा का पूरा अगर जीरो भी हो जाए तब भी आपको कोई फर्क ना पड़े। अब ये रिस्क हर इंसान के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है, किसी के लिए 1 लाख रुपए हो सकता है, किसी के लिए 10,000 हो सकता है, किसी के लिए 5,000 हो सकता है। तो आप अपने हिसाब से रिस्क लीजिएगा। 35 रुपए के नीचे जब तक ये स्टॉक है आप इसको बाई करके भूल जाओ, बाई करके भूल जाओ या एवरेज करके भूल जाओ। अब एक चीज़ ये ध्यान रखना कि ये स्टॉक आज नहीं तो कल फिर से इसी तरह की रैली दिखाएगा ही दिखाएगा, और तब आपके लिए सेवेंटी रुपीज़ का जो लेवल होगा, एक तरह से ये प्रॉफिट बुकिंग लेवल होगा। मैंने भी इसी लेवल पर बुक किया था, आप भी चाहो तो अपनी थोड़ी सी क्वांटिटी यहाँ पर बुक कर सकते हो। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देना कि सेवेंटी रुपीज़ से लेकर के अगर ये स्टॉक और ऊपर निकलना स्टार्ट करता है तो इसके बाद आपके लिए जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो 110 का होगा, और 110 के बाद ये स्टॉक आपको 130 रुपये तक भी स्लिप होते हुए देखने को मिल सकता है। तो इसलिए ये वॉलेटिलिटी कंटिन्यूअस इस स्टॉक के अंदर बनी रहेगी। तो इसलिए आपको सबसे पहले अपने कैपिटल को सेव करना है। जो लोग फंस गए हैं उनको एक चीज़ ध्यान रखने की बात है कि ये स्टॉक में आपको लॉस नहीं होगा, स्टॉक ऑपरेटर ड्रिवन है, आप इसमें से एग्जिट मत प्लान कीजिए। अब इस लेवल पर आ चुका है ये स्टॉक, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। थर्टी फाइव रुपीज़ से लेकर के ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास का ये जो लेवल है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। ऑलरेडी स्टॉक अपने 72% की गिरावट दिखा चुका है, तो इसलिए अब आप इसमें लॉस मत बुक करिएगा। अब नीचे के लेवल पे जब तक 35 के नीचे है आप इसके अंदर एवरेज करने के बारे में प्लान कीजिए या नई क्वांटिटी ऐड करने के बारे में प्लान कीजिए। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अब आप इस स्टॉक में सोचो कि कितना टाइम पीरियड हम लेकर के चलेंगे, तो एक चीज़ फिर से बता दूं, ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक है, टाइम इसमें कोई इंपॉर्टेंट मैटर नहीं रखता कि एक साल, दो साल, तीन साल के अंदर ये स्टॉक आपके पैसे डबल कर देगा। तो इसलिए आप सिर्फ इस स्टॉक के अंदर अगर फंस गए हैं तो सिर्फ इन्वेस्ट करके इस स्टॉक को भूल जाइए। टाइम का कोई फैक्टर मत मान के चलिए, इसको आप डेली बार बार देखिए मत कितना बढ़ा कितना घटा। आपके लिए बस इंपॉर्टेंट टारगेट जो होने चाहिए वो होने चाहिए 70, 110 एंड 130। जैसे ही इन लेवल्स को क्रॉस करेगा ये स्टॉक आपको दो सौ पच्चीस रुपए के ऊपर निकलते हुए देखने को भी मिल सकता है। तो इसलिए आपके पैसे पूरे के पूरे इस स्टॉक के अंदर रिकवर हो सकते हैं, लेकिन आपको एक स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है जो कि मैंने आपके साथ ऑलरेडी इस वीडियो में शेयर कर दी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये जरूर बता दीजिएगा किस प्राइस पर आपने इस स्टॉक को बाई किया हुआ है। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।